बाई लाद था इसमें लॉंग की कुछ भी इसको तो भाई जैसे आप पारलर में या घर में जब भी यूज करें जे रिरंफ प्लिन करें, उष समय इसको आखो के पास तो बिलकुल members करें, जैसे इसकी घुस денег वह कहिंभा बहुत ज्याया ज़्यादा देजर जलं करेगा यांखो क्यासपस, तो इसको आखों के पास बिल्कुल भी यूस ना करें मेरी मानने तो बाक्की आपकी मर्ची होता क्लिंजर ये कहा गया इसका पाउडर वाला देखते हैं क्या सिस्टम था पेका गया क्रीम आगए ये है इसके सेकंड वाला राउंड जो पाउडर में है हाँ भई पाउडर में स्क्रब भी है इसने स्क्रब नाम दिया नहीं पर ये स्क्रब ही है इसमें इतनी तेज खुस्बू नहीं है पर इसमें एक तरह से देखा जाए तो इसमें थोड़ी सी चमक है वह आपको वीडियो में दिखे कि नहीं थोड़ी इस पाउडर में चमक है ये स्क्रबी ही है एक तरीके से ये स्क्रबी है इसमें दाने बिलकुल बारिक है इसमें बारिक दाने है अच्छा है इतना भी ऐसे टाइट नहीं है चुबने जैसा ठीक बारिक है इसमें एक नट पॉस करते हैं आए है या जा गया और ये स्क्रब अगया इन्हों ने कहां कि क्लेजर के बाद ही स्क्रब गणाप भी तो फिर क्रीम का यूज़ करना है इस खे़िक रेंगि ये भी बहुत तेज है बहुत तेज को सबस्में भी लोंग ती इस पे इस में तो इसमें तो लिखावा नहीं है कि आखो के पास करना है कि नहीं करना बाकी कर सकते हैं थोड़ा बहुत अगर जलन ना हो तो कर लिए जलन हो तो आखो क्या सपास आप छोड़ दे कुकुम्बर कहा गया इसका कुकुम्बर कुलों फेस डोणर इस अपेक पर जो इस डब्बे पे लिखागा ये थोड़ा अलग है ये अंदर कुछ अलग है ऐसे कैसे ये पेका गया और ये पेंपर्स का कुकुम्बर ये चोथा स्टेप है इसका भी करते हैं वही सुबारम रेखा जो खाते हैं के आंप ये तो पानी के जिस्वापता टोनर तो कि सुब इत पासनी तो ये ता बरैस आपना वेसे तो इता वेस्वापना वेस्याओ तो ये ता बरैस अपना वेस्याओ झाल झाल